हम लोग बात करेंगे THENATOLOGY के बारे में और यहाँ पर हमें समझना है कॉन्सेप्ट ऑफ death को। death के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए सबसे पहले हमें जरूरी है कि इंडिया में आईपीसी की कौन सी सेक्शन इसे डिफाइन करती है, उसके बाद हम death के डेफिनेशन को समझ पाएंगे। यहाँ पर सामान्य तौर पर जिसे हम death कहते हैं वो होता क्या है? मेडिकली, साइंटिफिकली death एक इवेंट नहीं है बल्कि एक प्रोसेस है जिसमें धीरे-धीरे करके सेल्स की death होती है। लेकिन कौन सी सेल सबसे पहले डेड होगी उसके बेसिस पर हम समझाने की कोशिश करते हैं death को। बात समझ लें, यहां पर ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम death को समझाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि death कोई इवेंट नहीं है, एक प्रोसेस है। सबसे पहले कौन सा पार्ट डेड करेगा जब आप कह देंगे, डिक्लेयर कर सकते हैं death, इस बात को जानना जरूरी है, क्योंकि उसके बाद हम ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के प्रोसेस के लिए जिन ऑर्गन का डोनेशन पॉसिबल है उसे हम डोनेशन के प्रोसेस में ले जा सकते हैं। इंडियन लॉ क्या कहता है, किस सेक्शन के तहत हम इसे डिफाइन कर सकते हैं, तो death, death ह्यूमन बीइंग की तब तक कह सकते हैं unless the contrary appearance appears from the context. ये एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन है जो सेक्शन 46 आईपीसी के द्वारा इसे डिफाइन करती है। इसमें registration of birth and death act section 2B क्या कहता है उसको भी देख लें, इसकी भी हमारी डेफिनेशन जानना जरूरी है। तो इसके अनुसार सारे जो लाइफ के इवेंट्स हैं, permanent disappearance of all evidence of life at any time after live birth has taken place, यानी लाइव बर्थ के कभी भी उसके बाद लाइव बर्थ हुआ और उसके बाद जो लाइफ से रिलेटेड जितने भी एक्टिविटीज हो सकते हैं उनका परमानेंट डिसअपियरेंस होना death कहलाता है। हम जानते हैं इसे हम forensic medicine के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन के तहत हम इसे पढ़ते हैं जिसे THENATOLOGY कहते हैं। THENATOLOGY क्या है? एक नाउन है जिसमें हम साइंटिफिक स्टडी करते हैं। नाउन है जिसमें हम साइंटिफिक स्टडी करते हैं death और उन प्रैक्टिसेस की जो उसके साथ एसोसिएटेड होते हैं। हमारे लिए एज ए डॉक्टर इसका समझना इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि हमें ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के प्रोसेस को इसके बाद समझना है। तो यहां पर यह शब्द जो THENATOLOGY है, जो scientific study of death जिसके तहत हम करते हैं, ये ग्रीक वर्ड से लिया गया शब्द है। तेजी से रिकॉल करते हैं, यहां पर हम समझने की कोशिश करेंगे death क्या है और इसे किस सेक्शन के तहत डिफाइन किया गया, सेक्शन 46 आईपीसी के द्वारा। जबकि इसी में मैंने आपको बताया कि registration of birth and death act भी इसे अपने तरीके से डिफाइन करता है, जिसके तहत permanently disappearance of all evidence of life after live birth, live birth के बाद इस तरीके के सिचुएशन होते हैं। मेडिकली हम कैसे डिफाइन करेंगे, मैंने आपको बताया कि death कोई इवेंट नहीं, एक प्रोसेस है। तो कब आप कह सकते हैं कि अब इसके बाद पर्सन का रिवाइव करना पॉसिबल नहीं होगा? जब आपको पता चल जाए कि अब ये पर्सन वापस लाइफ के इवेंट्स को पूरी तरीके से प्राप्त नहीं कर सकते, वापस नहीं आ पाएंगे, रिवाइव नहीं हो सकते हैं, तो आप चाहें तो जो इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं उनको डोनेट कर सकते हैं। तो इसीलिए हमें समझना होगा ब्रेन death क्या है, ब्रेन स्टेम death क्या है, उन सारी चीजों को। तो यहां पर हम स्टेजेस ऑफ death को समझने की कोशिश करेंगे। देखें स्टेजेस ऑफ death में क्या होता है। इसमें सबसे शुरुआती होता है ब्रेन death. ब्रेन death, अगर ब्रेन के सेल्स को ऑक्सीजन ना मिले कब तक, 5 टू 10 मिनट्स तक, तो ब्रेन के सेल्स, खासतौर पर कॉर्टिकल सेल्स की डेथ होना शुरू हो जाता है। उसके बाद सोमैटिक, सोमैटिक डेथ किसे कहते हैं? सिस्टम्स काम करना बंद कर दें, सिस्टम काम करना बंद कर दें, वो भी वाइटल सिस्टम जैसे सर्कुलेटरी, रेस्पिरेटरी जो सिस्टम है वो काम करना बंद कर दे तो उसे सोमैटिक डेथ कहा जाता है। तो यहां पर जो हमारा पॉइंट होगा सोमैटिक डेथ को समझने का, वो एक्चुअल में ब्रेन स्टेम का डेथ होता है। ब्रेन स्टेम का डेथ जब ब्रेन स्टेम के लेवल पर आप जानते हैं फिजियोलॉजी में यहां पर कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम से रिलेटेड, रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड और दूसरे वाइटल सिस्टम से रिलेटेड सेंटर्स होते हैं, तो वो अगर काम नहीं कर सकते हैं तो उसे सोमैटिक डेथ कहते हैं। इसके बाद अगले स्टेज में क्या होता है? अगले स्टेज में हम क्लिनिकल डेथ के बारे में बात कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेज क्लिनिकल डेथ की होती है, जिसमें कोई भी वाइटल साइन अब नहीं मिलेगा, जितने भी वाइटल साइन हैं वो डिसअपियर हो चुके होंगे। और सबसे लास्ट में होता है, इसके बाद की जो घटना होती है वो होती है सेलुलर या मॉलिक्यूलर डेथ की। तो सेलुलर या मॉलिक्यूलर डेथ की घटना में होता क्या है, इसमें सेल्स का फंक्शन करना बंद कर दिया जाता है। हालांकि यहां पर थोड़ी सी बात हमें समझने की जरूरत है कि कई बार ऐसा होता है कि ब्रेन का जो कॉर्टिकल हिस्सा है उसकी डेथ पहले होती है, ब्रेन स्टेम अलाइव रहता है। कई बार ऐसा होता है कि ब्रेन स्टेम की डेथ हो जाती है और कॉर्टिकल हिस्सा, कॉर्टिकल जो रीजन होता है ब्रेन का, वो अलाइव रह सकता है, उसको हम अलाइव रखने की कोशिश कर सकते हैं। यहां पर हम देखें तो मैंने आपको बताया ना कि अगर ऑक्सीजन की सप्लाई रुक जाए तो क्या होगा, ब्रेन डेथ होता है, जिसमें मेनली कॉर्टिकल रीजन के सेल्स ज्यादा से ज्यादा प्रभावित होते हैं। तो इसे कॉर्टेक्स के लेवल पर आप समझ सकते हैं सेल्स की डेथ होती है। जबकि यहां पर देखें ये जो ब्रेन स्टेम का हिस्सा है, यहां पर जो ब्रेन स्टेम का हिस्सा है ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि यहां से वाइटल सेंटर्स हमारे बॉडी के यहीं पर होते हैं। तो ब्रेन स्टेम की डेथ उतनी ही महत्वपूर्ण होती है। कई बार ये दोनों ही ये दोनों ही अलग-अलग डेड करते हैं। कई बार इन, इसकी डेथ हो जाती है, इसकी नहीं हुई होती है, कई बार इसकी हुई हो चुकी होती है, इसकी नहीं होती है। अगर कॉर्टिकल रीजन के सेल्स डेड हो जाएं लेकिन ब्रेन स्टेम अलाइव रहे तो आप समझ सकते हैं ना कि पर्सन को आप कह सकते हैं कि वो कोमा के स्टेट में है, कोमा के स्टेट में है, क्योंकि कुछ भी हायर सेंटर नहीं काम कर रहा, लेकिन ब्रेन स्टेम अगर लाइव रहा तो आप कह सकते हैं कि वो कोमा के स्टेट में है। वहीं कॉर्टेक्स की अगर डेथ हो जाए और ब्रेन स्टेम काम न कर रहा हो तो हम कैसे पर्सन को क्या हम आ, बचा सकते हैं कि अगर कॉर्टिकल रीजन लग रहा है कि वो वो ठीक ठाक है और ब्रेन स्टेम अगर डैमेज हो जाए तो क्या हमारे पास कोई चांस है? बिल्कुल चांस है। यहां पर हम वेंटिलेटर पर पेशेंट को रख करके, कहां पर वेंटिलेटर पर पेशेंट को रख करके थोड़ी देर हम वाइटल इवेंट्स को एक्टिव रख सकते हैं तब तक जब तक हम आर्गन ट्रांसप्लांटेशन की सारी प्रोसेस पूरी ना कर लें। तो इस तरीके से हमारे पास brain death, brain stem death और इसमें सोमैटिक डेथ जिसे हम कहते हैं, तो उसमें ब्रेन स्टेम की फो, पर फोकस करते हुए बात कही जाती है। सारे जो ब्रेन स्टेम के सेल्स हैं वो अगर डेथ उनकी होती है तो सर्कुलेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम और बॉडी के दूसरे वाइटल सिस्टम यहां पर प्रभावित होंगे। इसके बाद आता है, मैंने आपको बताया molecular death. Molecular death, molecular death में क्या होगा, जो ब्रेन स्टेम के बाद का इवेंट होता है उसे हम मॉलिक्यूलर या सेलुलर डेथ कहते हैं। ये करीब करीब ब्रेन स्टेम के डेथ के दो से तीन घंटों के बाद ये इवेंट्स देखे जाते हैं। तो मॉलिक्यूलर डेथ का मतलब लगभग बॉडी के हर एक इंडिविजुअल सेल की डेथ हो चुकी हो, उसमें कोई वाइटल फंक्शन ना बचा हो, death of all individual cells. इसमें ब्रेन स्टेम के डेथ के two to three hours after ये इवेंट्स देखे जाते हैं। सोमैटिक डेथ, सोमैटिक डेथ को आप लीगली डेथ कह सकते हैं, याद रखना है। सोमैटिक डेथ आर्गन ट्रांसप्लांटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप कहें तो सोमैटिक डेथ के दौरान क्या होता है, ब्रेन स्टेम की डेथ हो चुकी है, यानी जो सर्कुलेटरी सिस्टम है या फिर, अ, सर्कुलेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम जैसे वाइटल सिस्टम की फंक्शनिंग अब नहीं है, तो अब आप लीगली उसे डेथ कह सकते हैं। और सोमैटिक डेथ के बाद मॉलिक्यूलर डेथ होने के बीच में एक गैप होता है, मतलब ये कि वाइटल सेंटर्स चले गए और इंडिविजुअल सेल के डेथ के बीच में एक समय होता है जिसे हम सुप्रावाइटल पीरियड कहते हैं, सुप्रावाइटल पीरियड। और मैंने आपको बताया है कि सोमैटिक डेथ के बाद आप तैयारी कर सकते हैं आर्गन ट्रांसप्लांटेशन के लिए, आर्गन ट्रांसप्लांटेशन के लिए तैयारी कर सकते हैं। और इस दौरान अगर कोई इंजरी होती है तो उसे पेरीमार्टम इंजरी कहा जाता है। पेरीमार्टम इंजरी आमतौर पर क्या होता है, एंटीमार्टम पोस्टमार्टम इंजरी होती है। यहां पर हम इस पीरियड में जो इंजरी होती है उसे सुप्रावाइटल पीरियड में जो इंजरी होती है उसे पेरीमार्टम इंजरी कहते हैं। तो कब हम कह सकते हैं कि पेशेंट की अब डेथ हो चुकी है, उस बात को कैसे हम डिफाइन कर पाएंगे उसके बारे में थोड़ी सी हम डिस्कशन करेंगे। तो ब्रेन डेथ कब कहा जा सकता है उसको थोड़ा सा हम फोकस करेंगे। ब्रेन डेथ को कहने के लिए हमारे पास क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, तो इसके लिए Harvard criteria, Harvard criteria of brain death को हम फॉलो करेंगे। इसमें पर्सन जब डेथ आप डिक्लेयर करना चाहते हैं तो उस समय क्लिनिकल क्राइटेरिया तीन है। ये क्लिनिकल क्राइटेरिया है। क्लिनिकल क्राइटेरिया में हम कहते क्या हैं, unresponsive to normal painful stimuli, दूसरा absence of spontaneous movements और ब्रीदिंग, तीसरा एब्सेंस ऑफ रिफ्लेक्सेस। तो ये तीन क्लिनिकल क्राइटेरिया हो गए, ये तीन क्लिनिकल क्राइटेरिया हो गए। कंफर्म कैसे करते हैं? कंफर्म करते हैं ईईजी की जांच से। ईईजी की टेस्टिंग करने के बाद अगर ईईजी की एक्टिविटीज का एब्सेंस देखने को मिलेगा तो हम कंफर्म कर सकते हैं। और इस चीज को पूरी तरीके से कंफर्म होने के लिए हम इन्हीं सारी चीजों को 24 आवर्स के बाद दोबारा रिपीट करेंगे और अगर सेम फाइंडिंग है तो हम डेथ डिक्लेयर कर सकते हैं। तो कब हम डेथ के बारे में पूरी तरीके से कह सकते हैं, concept of exact time of death, उसको कंफर्म करने के लिए हमारे पास क्या-क्या चीजें होती हैं। तो कब आप एग्जैक्टली कह सकते हैं ब्रेन डेथ हो गया है या ब्रेन स्टेम डेथ हो गया। तो ब्रेन स्टेम डेथ को कंफर्म करने के लिए हमारे पास दूसरी क्राइटेरिया है। ब्रेन डेथ कहने के लिए हार्वर्ड क्राइटेरिया को फॉलो किया जाता है। वही सामान्य चीजें हैं, कुछ ज्यादा कंफ्यूजन नहीं है। अनरिस्पॉन्सिवनेस या अनरिसेप्टिविटी के बारे में कहा जाता है, यानी कोई पर्सन रिस्पॉन्स नहीं कर पा रहा है, कुछ भी रिसीव नहीं कर पा रहे और स्पॉन्टेनियस मूवमेंट्स बिल्कुल नहीं कर पा रहे हैं और रिस्पिरेशन का लॉस हो गया है। तो स्पॉन्टेनियस मूवमेंट्स और loss of respiration, loss of respiration, इसमें थोड़ी सी बात कही जाती है कि करीब करीब थ्री मिनट्स तक अगर वेंटिलेटर से हटा दिया जाए, थ्री मिनट्स तक बिल्कुल खुद से सांस ना ले पाए, लॉस ऑफ रिस्पिरेशन, और एटलीस्ट फॉर, uh, थ्री मिनट्स अगर हम वेंटिलेटर से हटाएं और देखें कि इस तरीके की चीजें हैं तो हम कह सकते हैं कि डेथ ब्रेन डेथ है, लेकिन अभी भी कंफर्म नहीं कर पाएंगे। वन आवर मीन्स ये जो second and third criteria, loss of spontaneous movements and loss of respiration, ये करीब करीब वन आवर के लिए हम देखते हैं, और वेंटिलेटर से हटा करके देख रहे हैं तो थ्री मिनट्स कम से कम। लॉस ऑफ ऑल रिफ्लेक्सेस यानी एरिफ्लेक्सिया, एरिफ्लेक्सिया कोई भी रिफ्लेक्सेस नहीं मिल रहे हैं, जैसे वेस्टिबुलोकॉक्लियर है, प्यूपिलरी है, गैग रिफ्लेक्सेस हैं, ये सारे के सारे नहीं मिल रहे हैं। इतना ही नहीं, फ्लैट ईईजी हार्वर्ड क्राइटेरिया के मुताबिक कुछ भी याद ना रहे, बाकी सारी चीजों को आप आगे पीछे बोल सकते हैं, लेकिन ईईजी को ध्यान में रखना है, ये इसका कंपलसरी क्राइटेरिया है, कंपलसरी क्राइटेरिया। और इन सारे इवेंट्स जिनको आपने जिनकी फाइंडिंग आपको मिली है, ये 24 आवर्स के बाद एक बार और रिपीट करके देखेंगे, देखेंगे कि वेंटिलेटर के सपोर्ट पर ही कुछ चीजें चल पा रही हैं, लेकिन रिफ्लेक्सेस नहीं है। थ्री मिनट से ज्यादा वेंटिलेटर से हटाने पर वो कोई भी मीन्स थ्री मिनट से ज्यादा समय तक हटाने के बाद भी वो बिल्कुल खुद से सांस बिल्कुल नहीं ले पा रहे हैं, एकदम नहीं ले पा रहे हैं, कोई रिफ्लेक्स नहीं है और ईईजी की फाइंडिंग कुछ भी नहीं है, कोई रिस्पॉन्स नहीं है, पेनफुल स्टिमुलाई चाहे जितना भी दे दीजिए कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, तो हम 24 आवर्स तक वेट करते हैं, वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखते हैं। 24 आवर के बाद भी सिमिलर फाइंडिंग है, यानी कोई इंप्रूवमेंट नहीं मिल रहा है, इट मीन्स हम ऐसे पर्सन के लिए ब्रेन डेथ की बात हम कह सकते हैं, ब्रेन डेथ की बात हम कंफर्म कह सकते हैं 24 आवर्स के बाद। तो यहां पर ब्रेन डेथ के बारे में एक बार फिर से रिकॉल करें, मैंने आपको बताया है कि ब्रेन डेथ को आप तीन तरीके से कह सकते हैं, एक बाहरी हिस्से का, ब्रेन स्टेम का, और तीसरा है दोनों ही कंबाइंड अगर आप कह दें होल ब्रेन डेथ की बात कह दें। तो यहां पर हमारे पास है फिलाडेल्फिया प्रोटोकॉल, फिलाडेल्फिया प्रोटोकॉल जो 1969 में दिया गया था, फिलाडेल्फिया प्रोटोकॉल ये 1969 में दिया गया था। इसके अलावा मिनेसोटा क्राइटेरिया जो ब्रेन स्टेम डेथ को लेकर के दिया गया था। हार्वर्ड क्राइटेरिया के बारे में भी हमने पढ़ लिया, ये 1968 में दिया गया था। तो मिनेसोटा क्राइटेरिया में क्या कहा गया था और इसमें कितने समय की ड्यूरेशन को लेकर के बात कही गई थी। Minnesota criteria brain stem death, brain stem आप जानते हैं ना, हायर सेंटर से लेकर के जो सेरेब्रल स्पाइनल कॉर्ड के बीच का कनेक्शन होता है वो ब्रेन स्टेम, जहां पर बॉडी के वाइटल ऑर्गन्स होते हैं। तो यहां पर कोई भी स्पॉन्टेनियस मूवमेंट्स अगर नहीं मिल रहा है, कोई भी रिस्पिरेशन नहीं है, और यहां पर फोर मिनट्स की बात कही गई थी मिनेसोटा क्राइटेरिया में ये चीज कही गई थी। और यहां पर भी आप समझ लें वेंटिलेटर सपोर्ट हटाने के करीब थ्री मिनट्स तक अगर पर्सन खुद से सांस नहीं ले पा रहे हैं तो इस बात को शामिल किया गया था। वैसे ही ब्रेन स्टेम से रिलेटेड जो भी रिफ्लेक्सेस हो सकते हैं वो ना हो, corneal, pupillary, gag, vestibular, vestibulocochlear reflexes नहीं मिल रहे हैं, तो हम यहां पर ब्रेन स्टेम डेथ कह सकते हैं। इस क्राइटेरिया में खास बात यह है कि चीजों को अगर आप इधर से उधर बोलें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एटलीस्ट ईईजी की बात को आपको अंतर करना होगा। Minnesota criteria brain stem death को डिफाइन करने के दौरान ईईजी को मैंडेटरी नहीं करता है। दूसरी बात यह है कि यहां पर कंफर्म करने के लिए मान लीजिए आप डिक्लेयर करना चाहते हैं, पेशेंट लग रहा है कि वो रिवाइव नहीं कर सकते हैं, तो आप एटलीस्ट ट्वेल्व आवर के बाद ब्रेन स्टेम डेथ के बारे में कह सकते हैं। और इसमें करीब करीब ट्वेल्व आवर्स का रिपीटेशन हमारे लिए जरूरी है। दो ट्वेल्व आवर्स के बीच के डिफरेंस के बाद अगर सिमिलर फाइंडिंग मिल रही तो आप कह सकते हैं कि पर्सन अब रिवाइव नहीं हो पाएगा। और अब हम ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन एक्ट के तहत ब्रेन स्टेम डेथ के मामलों को आप ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के लिए आप तैयारी करा सकते हैं, कह सकते हैं कि अब आर्गन ट्रांसप्लांटेशन या आर्गन डोनेशन पॉसिबल है। तो कभी भी ब्रेन स्टेम डेथ को कंफर्म करने के लिए कितने डॉक्टर्स की जरूरत पड़ती है? कम से कम फोर एक्सपर्ट्स की जरूरत पड़ती है। एक तो वो जो डॉक्टर पेशेंट को ट्रीट कर रहे हैं उनकी अथॉरिटी, उनका, उनका, उनके ऑब्जर्वेशन का रिजल्ट्स। दूसरा यह है कि जिस हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट चल रहा है उनके इंचार्ज की बात का कंफर्मेशन। इसके अलावा न्यूरोफिजिशियन या अगर वो नहीं है तो न्यूरोसर्जन का ओपिनियन और उनका कंफर्मेशन। इसके अलावा कोई इंडिपेंडेंट रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर इस बारे में कंफर्म कर सकते हैं। तो total four kinds of doctors मिल करके इस चीज को जस्टिफाई करेंगे, तभी हम ब्रेन स्टेम डेथ के लिए अपना फाइनल कंक्लूजन बता सकते हैं। तो इसमें वो डॉक्टर जो पेशेंट को ट्रीट कर रहे हैं, जिस हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट चल रहा है वहां के इंचार्ज, न्यूरोफिजिशियन, अगर वो नहीं है तो न्यूरोसर्जन और कोई इंडिपेंडेंट रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर इस बारे में कह सकते हैं। अब मोड्स ऑफ ब्रेन डेथ, मैंने शुरुआती दौर में ही बताया था कि कई बार ऐसा होता है कि ब्रेन का दो हिस्सा है, एक हायर सेंटर जो कॉर्टिकल रीजन में और दूसरा ब्रेन स्टेम है। तो आपने शुरुआती दौर में ये डिस्कस कर लिया था। कई बार ऐसा होता है कि ब्रेन स्टेम एक्टिव रहता है लेकिन कॉर्टिकल सेंटर खत्म हो चुका होता है, यानी हायर मेंटल फंक्शन अब नहीं रहेगा। आप समझ लें कि इसमें जिन सेल्स की डेथ हुई है वो सेरेब्रल कॉर्टेक्स के सेल्स हैं और ब्रेन स्टेम अभी लाइव है, यानी पर्सन कुछ भी परसीव नहीं कर पाएगा लेकिन अपने आप को लंबे समय तक जीवित रख सकता है। ब्रेन स्टेम अभी लाइव है, समझ रहे हैं ना। हायर मेंटल फंक्शन कुछ भी नहीं उसमें एक्टिव है। पर्सन एक्चुअल में है कोमा में, कोमा में है, जिसे परसिस्टेंट वेजिटेटिव स्टेट कह सकते हैं। और यह स्टेट होती है जिसमें आप यूथनेसिया के मामलों को यहां पर इंडिया में ऐसे मामलों में अलाउ किया गया अगर कॉर्टिकल डेथ है तो। हम जानते हैं यूथनेसिया जैसे मामलों में बहुत ही मिली-जुली लोगों के ओपिनियन होते हैं। इंडिया में यूथनेसिया कुछ मामलों में अलाउ की गई है, जैसे परसिस्टेंट वेजिटेटिव स्टेट, जिसमें कॉर्टेक्स के लेवल पर अब कुछ भी रिवाइव होने के चांसेस नहीं है, लेकिन brain stem, brain stem live है। तो ऐसे मामलों में जिसमें ब्रेन स्टेम लाइव है और कॉर्टिकल रीजन डैमेज हो चुका है, उसमें कुछ भी नहीं है, तो उसमें यूथनेसिया अलाउड है इंडिया में। लेकिन तमाम लोगों का अपना मानना है यूथनेसिया करने के तरीके क्या हैं। उसमें होता है क्या कि पेशेंट का जो ट्रीटमेंट चल रहा है, एक होता है पैसिव यूथनेसिया। पैसिव यूथनेसिया में करते क्या है, पेशेंट को जो भी ट्रीटमेंट चल रहा है उसे बंद कर दिया जाए। दूसरा तरीका होता है यूथनेसिया का, दूसरा टाइप होता है जिसमें पेशेंट को लीदल डोज ऑफ ड्रग दिया जाता है, तो उसे हम एक्टिव, एक्टिव हम यूथनेसिया कहते हैं, जिसमें हम lethal dose of, lethal dose of कोई ड्रग दे दें और उसकी वजह से पेशेंट की डेथ हो रही हो, तो उसे हम एक्टिव यूथनेसिया कहते हैं। तो इसमें दोनों में दो अलग-अलग पैटर्न है, एक में जो मेडिसिन चल रही है उसे बंद कर दीजिए, दूसरा है कि कोई लीदल डोज ड्रग की दे करके उसकी, उसकी लाइफ को खत्म कर दीजिए। तो यूथनेसिया कब अलाउ किया गया इंडिया में? जब ब्रेन स्टेम लाइव हो और कॉर्टिकल फंक्शन डैमेज हो चुका हो, कॉर्टेक्स के जो सेल्स हैं वो मर चुके हों। इसके अगेंस्ट अगर आप बात करें ब्रेन स्टेम अगर डेड हो गया है तो क्या हम कॉर्टेक्स के लाइव होने के बारे में सोच सकते हैं? बिल्कुल, कई बार ऐसा होता है कि एक्सीडेंटल मामलों में कॉर्टेक्स के सेल्स अभी उतने डेड नहीं हुए रहते हैं, ऐसा लगता है कि कॉर्टेक्स को बचाया जा सकता है, कॉर्टिकल सेल्स अभी ठीक ठाक हैं, ब्रेन स्टेम इन्वॉल्व हो चुका है, तो अभी कॉर्टेक्स नॉर्मल है, मान लीजिए एक्सीडेंटल मामला है, तो ऐसे मामलों में वेंटिलेटरी सपोर्ट पर रख करके आर्टिफिशियल मेथड्स ऑफ लाइफ का सपोर्ट दे करके हम पर्सन के ऑर्गन के डोनेशन के बारे में सोच सकते हैं और इसे हम बीटिंग हार्ट डोनेशन कहते हैं, बीटिंग हार्ट डोनर कहते हैं, जो अपना ऑर्गन ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में ये चीजें इन्वॉल्व रहती हैं। तो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन कब कर सकते हैं? ऐसे मामलों में कर सकते हैं। एक है वोल ब्रेन डेथ, मैंने आपको बताया, जिसमें पूरी की पूरी जो कॉर्टिकल और ब्रेन स्टेम दोनों ही इन्वॉल्व हो जाती हैं, जिसे हम वोल ब्रेन डेथ कहते हैं। तो अभी तक हम टाइप्स ऑफ डेथ के बारे में जो बात कर रहे थे वो बेसिकली हम फोकस कर रहे थे किसके बारे में? हम टाइप्स ऑफ डेथ में हम फोकस कर रहे थे सोमैटिक और सिस्टमिक या क्लिनिकल डेथ के बारे में, सोमैटिक या सिस्टमिक या क्लिनिकल डेथ के बारे में, जबकि मॉलिकुलर या सेलुलर डेथ के बारे में भी हम लोगों ने बात किया, सेलुलर लेवल पर कौन सी डेथ होती है। यहाँ पर हमारे लिए जो फोकस करने वाली चीज है वो सोमैटिक डेथ ही है, क्योंकि ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन इसी मामलों में हो सकता है। और बिशप्स ट्राइपोड ऑफ लाइफ के अकॉर्डिंग इसी बात को, सोमैटिक डेथ को ही जस्टिफाई करते हुए बातें कही गई थी। और इसमें उन्होंने कहा था complete and irreversible stoppage of what? Circulation. किसे? सर्कुलेशन, दूसरा रेस्पिरेशन या ब्रेन फंक्शन, ये तीनों चीजों को उन्होंने शामिल किया था, सर्कुलेशन, रेस्पिरेशन और ब्रेन फंक्शंस का कंप्लीट या इरिवर्सिबल स्टॉपेज सोमैटिक डेथ कहलाता है। और सोमैटिक डेथ जिसे आप, आप समझ सकते हैं कि ये तीनों चीजों का कंप्लीट या इरिवर्सिबल लॉस होना, इसी बात को शामिल करते हुए बिशप्स ने लाइफ के तीन ट्राइपोड्स के बारे में बताया था। उन्होंने कहा था सर्कुलेशन, रेस्पिरेशन और ब्रेन फंक्शन मेंटेन रहना चाहिए। इनमें से अगर कुछ भी नहीं है तो आप कह सकते हैं कि पर्सन का बचना ठीक नहीं, क्योंकि सर्कुलेशन और रेस्पिरेशन रह के ही क्या करेगा अगर ब्रेन नहीं है तो। और अगर आप वेंटिलेटर पे रख के अगर इसको मेंटेन कर लें और ब्रेन का फंक्शन ठीक है तो भी कोई मतलब नहीं है, कितने दिनों तक आप वेंटिलेटर पे रखेंगे। तो इसलिए तीनों चीज़ों की बॉडी के लिए ज़रूरी है, लाइफ के लिए ज़रूरी है। अगर इनका कंप्लीट सिजेशन या अगर ये, अ, नहीं हो पा रहा है तो आप समझ सकते हैं डेथ हो गया है और सोमैटिक डेथ आप डिफाइन कर सकते हैं। इसी के बाद बिचार्ट्स मोड ऑफ डेथ के बारे में हम बात करेंगे, जो इसी को फोकस करते हुए दिया गया था, बिचार्ट्स मोड्स ऑफ डेथ। इसमें किस मोड की वजह से डेथ हुई है, प्राइमरी कॉज क्या, उसके आधार पर। जैसे कोमा में कब कहते हैं, जब सेंट्रल नर्वस सिस्टम का फंक्शन इंपेयर्ड हो जाए, सेंट्रल नर्वस सिस्टम का फंक्शन इंपेयर्ड हो जाए तो उसे हम क्या कहते हैं, कोमा कहते हैं। इसी तरीके से एस्फिक्सिया होता है, एस्फिक्सिया के मामलों में क्या होगा, जब रेस्पिरेटरी फंक्शन सीज हो जाते हैं तो उसे हम एस्फिक्सिया कहते हैं। और इसी के साथ ही साथ सिंकोप होता है जब हार्ट या सर्कुलेटरी फंक्शन प्रभावित हो जाते हैं। और इन्हीं तीनों चीजों को लेकर के भी आपको पता है बिशप्स ने ट्राइपॉड ऑफ लाइफ का कॉन्सेप्ट दिया था और इसमें कौन सा प्राइमरी कॉज है उसके आधार पर जब बातों को कहने की कोशिश की गई थी तो कोमा है, एस्फिक्सिया है या सिंकोप है, उस बारे में तो ध्यान रखना है बिचर्ट्स की बातों को। बिचार्ट्स के अनुसार थ्री मोड्स ऑफ डेथ, जिसमें डेथ किस इन तीनों में से किस सिस्टम में सबसे पहले शुरू हुई उसके आधार पर बात कहते हैं। हालांकि बाद में रिमोट कॉज ऑफ डेथ कुछ भी हो सकता है, लेकिन शुरुआत किससे हुई, डेथ किस सिस्टम के प्रभावित होने से हुआ, उसको लेकर के अपनी बात रखा था विचार्ट्स मोड ऑफ डेथ। और इसमें इन्होंने कहा था कोमा। कोमा मीन्स जब ब्रेन के हायर मेंटल फंक्शंस काम करना बंद कर दे, brain stop functioning first. Syncope, syncope में क्या होता है, हार्ट अपना फंक्शन करना सबसे पहले बंद करे तो आप क्या कहेंगे, सिंकोप कहेंगे। और एस्फिक्सिया, एस्फिक्सिया तब कहते हैं जब शुरुआती कॉज लंग के स्टॉपेज की वजह से, लंग्स स्टॉप फंक्शनिंग फर्स्ट। तो इस तरीके से THENATOLOGY में हम लोगों ने कॉज और उसके वेरियस एस्पेक्ट्स जो डेथ के हो सकते हैं उनके बारे में हम लोगों ने बात की।